हाई आल, मैं निशाथ सबका स्वागत निशा किशोर स्मेडी रेस्वई में करती हूँ तो चलिए आज अपन बनाएंगे पनीर और बूंदी का सालत अब हम लोगों को है ना तरकार यहां खा खा के बोर हो गया कुछ तो भी अलग बनाने का सा तो गरफ बोले पनीर बनाओ प्रिज में देखे तो थोड़ा सरका पनीर था तो सोंची क्या बनाना तो क्या करी बूंदी थी जहीं खतम हो गया अब रात में कौन मंगाते तो क्या करी जल्दी से जाकर टमाटे डाल कर यह बूंदी का सागन बनाई आप इसको देखिएगा बनाईएगा और मेरे को कमेंट्स में लिखकर बोलिए कि कैसा बनाई आपन रोज मर रहा के तरकार यहां खा खा कर बोर हो जाते तो यह एक सम्थिंग डिफरेंट है आप बनाईएगा और अगर आप मेरे चानल पर नए है तो प्लीज दू लाइक शेर और शेर और बनाईएगा और अच्छे यूट्यूब वीडियो दालूंगी इंस्पायर होकर तो चलिए कैसा बनाईंगे अपन देखें बहुत ही सिंपल और सरल तरीके से बनाई से हूँ यह तरकारी और इसके इंग्रेडियेंट्स अपने घर में हमेशा रहते तो यह रेसिपी को आप जरूर बनाईएगा अपने को चाहिए एक प्यास एक टमाटर एक इंच तुकड़ा अद्रक्का छे से साथ लेस्न के पोत्निया एक हरी मिर्ची एक मेर पास थोड़ा सरका जोहसो की पनीर था वो और जोहसो की यह है 100 ग्राम भूंदी, 4-5 इलाईची, एक छोटा तुकड़ा दालचीनी का और थोड़ा सरका 3-4 लावंग तो पहले आपन क्या करेंगे प्याज और हरी मिर्ची को बार इक काट लेंगे और उसके साथ जोहसो की वो काट लिये बास से यह अद्रक लेस्न और यह गरम मसाले को आपन बार इक पीस लेंगे ठीक है इससे है ना अपना यह जो अद्रक लेसन और यह गरम मसाला पीसते ना तो उससे बहुत अच्छा टेस्ट आ था और अगर आप मेरे चैनल पर नहे है तो प्लीज दू लाइक शेर और सब्सक्राइब और डोंट फोरगेट तो प्रेस दे नोटिफिकेशन वाला करेंवाटन टू बी नोटिफाइड वेनेवर आपलोड दे नियू रेसिपी तो चलिए अपन शुरू करेंगे काम अपना अभी देखिये मेरी प्यास कट गई हरी मिर्ची कट गई और यहां पर जो है हो की मेरा मसाला भी पिस गया इसको अपन निकाल लेंगे आप चाहे त कर लेंगे लेकिन यह अच्छा फ्लेवर आता कि использино-ख कर दाले तो देखेए अपन क्या करेंगे यह एंप टमाटर को और यह पनीर को भी बार इक अскछे चुड़े तुकड़े अपने जैसे बुंदी के तुक्रे बुंदी का साइज पणिल साइज मार्मियों तो चलिए यह साप कात कर मैं आप से तो देखे अपने टमाटे ख़ेए पानी पानी और पुंडी किया पंब को ब्रेयक पी चोकिल चोटे चोकिड़िक colored उ से इता य्प Rudolph one और यह करेंगे पीव में से एक है यह और इतनी अच्छी बनती कुछ बोलना नहीं यह पैन गरम करते कि इसमें क्या करेंगे अपने दो चमचे तेल दाल लेंगे तेल दाल कर तेल को अच्छा गरम करेंगे अच्छा गरम होना अपना तेल तेल अपना अच्छा गरम हो गये बाद से अगर आपके पास पनीर नहीं है तो आप बगर पनीर के भी बना सकते हैं अगर बूंदी नहीं है तो बगर बूंदी के भी बना सकते हैं खाली पनीर दाल कर भी बना सकते हैं लेकिन दोनों का कॉंबिनेशन ना फो टू गुड है था ऐसा बनाईएगा आप खाईएगा और मेरे को बोलिए अगर कैसी बनी बोलकर इतनी मस्त रहती कुछ बोलना ने देखिए अपना तेल अभी गरम हो गया अभी इसमें अपन क्या करेंगे ये प्यास डाल लेंगे प्यास के साथ एक प्यास डाल देना तो कया होता प्यास की मिठास रहती और ये उसमें जो बूंदी में जो मिर्ची रहती ना मसाला रहता वो ये प्यास के उससे वो हो जाता अगर आप ये मेर पास मसाले वाले बूंदी है अगर आपके पास प्लेन बूंदी है तो आप उसमें थोड़े मसाले ज्यादा डाल सकते लेकिन मैं जो हैसो की ये मसाले वाली बूंदी की बना रही हूं तो इसमें आपन टप ये हरी मिर्ची भी दाल लेंगे दाल लेकर इसको अभी अच्छा भुनना आप तो चलिए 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 अपनी प्यास लाल हुए तक अगर आप मेरे चानल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर कमेंट नहीं करें और नोटिफिकेशन बटन नहीं उसमें अभी देखेंगें अपनी प्यास ये अच्छा लाल हुना आप देखेंगें अपनी प्यास ये होरी और थोड़ी होना ये प्यास देखिए अपनी प्यास अभी हो रही, थोड़ी और होना ये अभी अपन क्या करेंगे, अच्छी खुश्बु आरी मेरे कुप्यास लाल हो रही तो उसमें अपन ये अद्रक लैसन और गरम मसाला पीस कर रखे ना ये दाल देंगे पूरा दाल कर इसको अच्छा भुना, ये अपन मसाला दाले ना ये फ्रेश पीस कर आपके नेबर्स आकर पूछना आपको ये क्या बना रहे भई बोलकर उतना मत बनता अच्छे से एक दो मिनित भुनना ये पूरा ये अद्रक लैसन की अच्छी खुश्बु आये तक भुने जाना ये अपना हां तो मैं बोल रही थी देखिए अगर आपकी बूंदी प्लेन है रायते वाली बूंदी है तो उसमें आप एक एक्स्ट्रा हरी मिर्ची भी दाल सकते और लाल मिर्ची भी आप अपने मर्जी से दाल सकते उसमें क्योंकि ये मिर्ची वाली है मसाले वाली बूंदी है इसल तमाठी दाल तेकी इसमें अपन चाह करना अभी अपना रेगुलर मसाला पड़ता इसके देखिए अपने को अभी ये तीन मसाले हर सालन में पड़े वैसा इसमें भी तीन मसाले ये रेगुलर पड़ते हल्दी नम्मक मिर्ची लेकिन हल्दी नम्मक मिर्ची अपन जो एसो की देख कर डालना क्योंकि अपनी बूंदी भी मसाले वाली है अगर आपकी प्लेन है तो आप डाल सकते हैं तो इसमें मैं क्या कर रही हूं चुटकी भर हल्दी डाल रही हूं स्रिफ ये मसाले को ये जो प्याज और टमाटर है ना उसके लिए मैं ये नम्मक मिर्ची दाल रही हूं बस यानि की वन फोर्टी स्पून नम्मक और वन फोर्टी स्पून मिर्ची दाल लिया जिसको अच्छे से गुलाद भून लेंगे भून लेकर इसको क्या करेंगे सेमी पर रखकर धकन धापकर रख देंगे ताकि अपने टमाटे गल गए गल गए वैसा यह देखिए यह ढखकन धापकर अपन इसको बिलकुल धीमी आज पर पका लेंगे अभी देखिए अपना टमाटर पकते वे पांच मिनिट हो गय है क्या खुश्बू आरी कुछ बोलना ने अब इसमें अपन क्या करेंगे यह अपनी जो पनीर है ना पहले पनीर दाल लेंगे यह बारी कटी भी पनीर दाल लेंगे पनीर दाल कर एक वकट इसको अच्छे से मिलाएंगे ताकि पूरा मसाला पनीर को लग गया है फिर आपन क्या करेंगे यह जो बूंदी है ना यह बूंदी भी इसमें दाल देंगे दाल कर इसको अच्छा मिलाएंगे अभी इसमें ही अपन अब क्या करेंगे थोड़ी तर की कोटमीर काटके दाल देंगे अब देखे मैं पानी भी नहीं दाली पानी भी दालने की जुर्रत नहीं रहती इसमें अभी अपन कोटमीर काटकर दाल लेंगे इसमें अभी अपन बूंदी दालकर एक वक्त मिला लेकर इसको जो है सो कि अपन ब्रम पर छोड़ देंगे बस हो गया यह अपना समझिये इसको अपन अब स्टव आफ करकर धककन धाफ कर छोड़ देंगे तो यह देखिए अपनी पनीर बूंदी की सालन रे बन कर रेडी एक पांच मिनिट छोड़ देकर अपन इसको सर्फ कर लेंगे देखिए अभी अपन रक्कड जो है सोकी एक पांच मिनिट हो गए हाँ क्या खुश्बू आरी कुछ बोलना ने कुछ मटन करी इसके साम में काम में नहीं आएंगा इतना खुश्बू मस्ता आरी अब बूंदी अर पनीर का सालं बनकर रेडी हो गया और में कांट वेट तु ए ट एट अपिसको जो यूस ओ कि रोड़ी के साथ खा सकते आप इसको जो आपके साथ कहा सकते अगर आपके बच्चे बोल नए मम्जितने की क्यों बहले को काली स्नैक्स खाना ए पर तो काली जब कर दोगी जफिए ऑपुक discussing प्रति प्रतिन केर्पी कोAPPे है mm जब खंगे ली से खवारशिटव स्थरों काई जब खाम किस साथ 2 हो pagan जब बाटिजmeden कि समझे काता है